पिछले दो साल से अधिक समय से रेल विभाग ने कई ट्रेनों को कुरोना के चलते पट्री पर नहीं दोडाया था लेकिन अब फिर से ट्रेने रिस्टोर की जा रही है रेल विभाग द्वारा 114 ट्रेने शुरू की जा रही है जिससे यात्रियों को खासी रहत मिलने वाली है अंबाला रेल मंडल प्रबंदक गुरिंदर मोहन सिंग ने बताया कि कोरोना काल के दुरान काफी मेल वा पैसेंजर ट्रेने बंद कर दी गई थी जिसके बाद अब कोरोना काल खत्म होने की कगार पर है उन्होंने बताया कि रेलवे ने मेल एकस्प्रेस गाड़ियों को फिर से चला दिया है जबकि पिछले सब्ताह नॉर्धन रेलवे ने 116 रेल गाड़ियां और चलाने का निर्ने लिया है जो 1 अगस्त से लेकर 10 अगस्त के बीच में चलेंगी उन्होंने बताया कि हमारा नया टाइम टेबल जो पिछले वर्ष 1 जुलाई 2021 को लाग हुआ था उसमें अमाला मंडल में 114 रेल गाड़ियां चलनी थी अब इस नोटिफिकेशन के बाद 114 गाड़ियां पट्री पर फिर से आ जाएंगी उन्होंने ये भी बताया कि गाड़ियों को मेल एक्सप्रेस बनाया गया है इसमें यात्रियों को समय कम लगेगा और सोविधाज जादा मिलेगी उन्होंने ये भी बताया कि कई गाड़ियों में किराया नियूंतम 10 रुपे होता था लेकिन अब 30 रुपे किया गया है जिस रेल गाड़ी को एक्सप्रेस बनाया गया है उसे एक्सप्रेस की लेन से चला जा रहा है हो जाएंगी तो जो हमारा नया टाइम टेबल है पिछले साल एक जुलाई दो हजार एक्सप्रेस को लागू हुआ था उसमें अमबाला मंडल में एक सो चौदां सरफसिज चलनी थी इंटर्डूस होनी थी और इस नोटिफिकेशन के बाद वो सारी एक सो चौदां की चौदा की तरह चलाया जा रहा है ताकि एक फास्ट पसेंजर की तरह सर्फसिज पर राइड करें ताकि एंड टू एंड जाने वाले पसेंजर को टाइम कम लगें और सुविदा जादा मिलें टिकट के रेट देखिए कई गाडियों में 10 रुपे होता था उसका मिनीमम जो किराया ह ओ 20 रुपे किया जिसको एक्सपरेस बनाया फो इसको एक्सपरेस की रेड़ी का किरया जो लगता वहीं लगेगा वो पसेंजर की कटप्र यरेल गाड़्यों के चलने से वे काफी खुश हैं। उन्होंने बताया कि इस से पहले उन्हें भारी परिशानी का सामना करना पड़ता था। ynने कहा कि रेल, गाड़्यां चलनें से, अपने गंतफ़े तक वे शीकरता के साथ पहुँच सकेंगे। अच्छा बैता समोना पर लिए सीमा नाम सीज है आज से रेडगाड़िया चुरू हो रही है बहुत बढ़िया लग रहा है बहुत अचा सफर लग रहा है मैं बहुत फुरेडगाड़े जाए